हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर आशीष ईश्वरदास अग्रवाल है। मैं paediatrician child specialist Nanded Maharashtra में प्रैक्टिस करता हूँ। मेरा नया वीडियो, स्कूल चालू होने के बाद बच्चों को स्कूल में भेजना चाहिए या नहीं भेजना चाहिए, इस विषय पे मैंने वीडियो बनाया हूँ। इससे आपके काफ़ी कन्फ्यूजन्स क्लियर होंगे। हो सकता है इस वीडियो की क्वालिटी इंटरनेशनल लेवल की नहीं है, लेकिन इसका कंटेंट डेफिनेटली इंटरनेशनल लेवल का है, इसलिए आपको ये वीडियो आखिरी तक देखना चाहिए। तो कुछ दिनों बाद, महीनों बाद स्कूल डेफिनेटली ओपन होने वाले, हो सकता जैन या फेब से स्कूल ओपन हो जाए, तो उस वक्त पेरेंट्स कंफ्यूज है कि स्कूल भेजना चाहिए या नहीं चाहिए। जहाँ जहाँ स्कूल ओपन है, जैसे यूरोपियन कंट्रीज़ में, तो वहाँ पे कोरोना इन्फेक्शन के केसेस बच्चों में देखे गए हैं। तो स्कूल भेजना चाहिए या नहीं भेजना चाहिए, ये आपको ही डिसाइड करना है। लेकिन स्कूल के डेफिनेटली बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, जैसे बच्चों का फिजिकल डेवलपमेंट, मेंटल, सोशल और इमोशनल डेवलपमेंट बच्चों का स्कूल में ही होता है, ऑनलाइन एजुकेशन में डेफिनेटली नहीं होता है। इसके अलावा स्कूल में बेटर लर्निंग फैसिलिटी होती है और ऑनलाइन एजुकेशन के कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं, जैसे मोबाइल एडिक्शन, ओबेसिटी, ये भी प्रॉब्लम हम बच्चों में कम देखते हैं। तो स्कूल कब भेजना चाहिए, ये मेरा पर्सनल व्यू है। एज ए पेरेंट्स आपको ही डिसीजन लेना चाहिए। मेरा पर्सनल व्यू ये है, अगर आपके बच्चे की उम्र 12 साल से ज़्यादा है तब आप स्कूल भेजने के लिए सोच सकते हैं, पर्टिकुलरली अगर आपके स्कूल ऑनलाइन एजुकेशन नहीं प्रोवाइड कर रही है। इसके अलावा अगर बच्चा आपका कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे नीट, आईआईटी के लिए प्रिपेयर कर रहा है, तो ऑनलाइन एजुकेशन चालू रहते हुए भी मैं यहाँ सजेस्ट करूँगा कि आप बच्चों को ज़रूर भेजिए, क्योंकि ऑफलाइन एजुकेशन में डेफिनेटली बच्चों को ज़्यादा सीखने मिलता है। इसके अलावा अगर आपके बच्चे ऑनलाइन एजुकेशन में कंफर्टेबल नहीं है तो आपको स्कूल भेजना चाहिए। कुछ पेरेंट्स स्कूल नहीं भेजना चाहते तो कब तक ना भेजे, तो मैं यहाँ सजेस्ट करना चाहूँगा जब तक वैक्सीन हर बच्चे को ना मिले तब तक आप नहीं भेज सकते। इसके अलावा हो सकता है कि कोरोना इन्फेक्शन कंट्रोल हो जाए, जैसे हम कुछ पंद्रह दिन से देख रहे हैं कि इन्फेक्शन का लेवल डेफिनेटली कम हो रहा है, अगर ऐसा कंट्रोल आता है तो स्कूल आप आगे भेज सकते हैं। इसके अलावा कुछ कुछ बच्चों को ऑनलाइन एजुकेशन में बहुत प्रॉब्लम आ रहे हैं, तो ऐसे भी बच्चों को आपको ऑफलाइन एजुकेशन मतलब स्कूल के लिए आपको भेजना चाहिए। तो स्कूल भेजने के पहले बच्चों को आपको प्रिपेयर करना है ताकि वो स्कूल में ऐसा रहे जिस जिसकी वजह से उनको कम से कम कोरोना इन्फेक्शन होने के चांसेस रहे। तो आपको बच्चों को सोशल डिस्टेंसिंग सिखाना है और छः फीट की डिस्टेंसिंग कैसा सिखाना है, आपको बच्चों को बताना है कि जैसे आप चित्र में देख सकते हैं, दो बच्चे एक दूसरे को एक हाथ से एक हाथ से ऐसा दूर रह रहे हैं, तो उतना दूर आपको बच्चों को बताना है कि आपको एक दूसरे से रहना है ताकि सिक्स फीट का डिस्टेंस मेंटेन हो सके। इसके लिए आपको घर पे प्रैक्टिस करना चाहिए और घड़ी घड़ी री करना चाहिए। इसके अलावा बच्चों को मास्क पहनने की आदत डालना चाहिए। हमें लगता है कि जैसे बच्चे स्कूल जाएंगे तो हम मास्क पहना देंगे तो बच्चे स्कूल में पहन करेंगे, नहीं, ऐसा नहीं होने वाला है। इसके लिए आपको बच्चों को घर पे जब ऑनलाइन एजुकेशन के लिए जब बच्चे घर में बैठे हैं तो आपको ढाई से तीन घंटे तक कंटिन्यू मास्क पहनाकर रखना चाहिए। ऐसी प्रैक्टिस लेने से बच्चों को मास्क पहनकर स्कूल में दो से तीन घंटे रहने की आदत पड़ेगी। जब बच्चे तीन घंटे के बाद लंच ब्रेक होता है तो मास्क निकालना चाहिए और निकालते वक्त बच्चों को हैंड सैनिटाइज करना चाहिए, ये भी आपको बच्चे को ट्रेन करना चाहिए। और जब दूसरा मास्क जब बच्चे लंच ब्रेक के बाद दूसरा मास्क जब वियर करेंगे तब भी बच्चों को बताना है कि आपको अच्छे से हैंड सैनिटाइज करना है और एक प्रॉपर टेक्निक आपको सिखाना है ताकि बच्चे अच्छे से मास्क पहन सके। इसके अलावा बच्चों को ये भी सिखाना है कि इसके अलावा बच्चों को ये भी सिखाना है कि मास्क को टच ना करे इंटरवल के पहले भी और इंटरवल के बाद भी, और जब तक वो घर ना पहुँचे तब तक मास्क को टच। इसके अलावा हैंड वॉशिंग टेक्निक बच्चों को डेफिनेटली सिखाना चाहिए। बच्चों को ये बताना है कि आपको अच्छे से साबुन हाथ में लगाना है। स्टार्टिंग में आपको ऐसा 10 से 12 बार वॉश करना है, फिर ये साइड से 10 से 12 बार, फिर ये साइड से 10 से 12 बार, फिर फिंगर्स के बीच में 10 से 12 बार, फिर पीछे से 10 से 12 बार, फिर आपको थंब को ऐसा क्लीन करना है दोनों थम्स को, उसके बाद ऐसा करके रिस्ट जॉइंट को आपको क्लीन करना है। ये टेक्निक आपको बच्चों को ट्रेन करना है ताकि वहाँ स्कूल में वो अच्छे से हैंड वॉश कर सके। इसके अलावा एवरी पीरियड के बाद बच्चों को सैनिटाइज़र देना चाहिए और सैनिटाइज बच्चों को करने को प्रैक्टिस करना चाहिए घर पे भी। इसके अलावा बच्चों को ये भी बताना है कि आप जब लंच लेते हैं तो वॉशरूम में जाके अच्छे से हैंड वॉश करना चाहिए और उसके बाद ही आप लंच लें। और बच्चों को और भी चीज़ सिखाना है, जैसे शेयरिंग अवॉइड करना चाहिए। जब तक कोरोना का pandemic हम कंट्रोल नहीं करते हैं तब तक कोई भी चीज़ बच्चों को एक दूसरे से शेयर नहीं करने देना चाहिए, पर्टिकुलरली टिफ़िन बॉक्स। जहाँ तक एकेडमिक मटेरियल्स का सवाल है तो आप ऑनलाइन ही इसको शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा रीइंफोर्स एवरीडे एक्टिविटी, जैसे बच्चा स्कूल से वापस आता है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट पीरियड होता है, यहाँ भी इन्फेक्शन होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। जैसे बच्चा स्कूल से वापस आए तो उसे उसको शूज़ और सॉक्स घर के बाहर ही उतारने चाहिए और इमीडिएटली उसको बाथरूम लेके जाइए। वहाँ पे अगर आप नहलाना नहीं चाहते हैं तो उसको अच्छे से हैंड वॉश करने लगाइए। अगर नहला सकते हैं तो सबसे बेस्ट है, तो उसको गर्म पानी से नहलाइए और उसके सभी कपड़े गर्म पानी में धोकर आपको लेना चाहिए। इसके अलावा बच्चों को स्कूल कब कब नहीं भेजना है, पर्टिकुलरली बच्चे को जब सर्दी या खांसी होती है या दोनों भी होता है तो आपको बच्चों को स्कूल नहीं भेजना चाहिए। अगर बच्चे को बुखार आती है या और भी कोई बीमारी होती है तो उस टाइम पे आपको बच्चों को स्कूल नहीं भेजना चाहिए, इससे दूसरे बच्चों के प्रॉब्लम्स काफ़ी सॉल्व हो सकते हैं। इसके अलावा डॉक्टर से भी कंसल्ट करना चाहिए अगर आपके बच्चों को सर्दी, खांसी, बुखार या और भी कोई बीमारी है। कुछ बच्चों में हम मेंटल इलनेस भी काफ़ी देख रहे हैं, जैसे फियर ऑफ कोरोना इन्फेक्शन या बच्चा अच्छे से खा नहीं पा रहा, सो नहीं पा रहा, तो ऐसे वक्त आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। ट्रांसपोर्ट का जहाँ तक सवाल है तो मैं यहाँ सजेस्ट करूँगा कि if possible आप खुद उसको बच्चे को स्कूल ड्रॉप कीजिए और स्कूल से वापस लेकर आइए। अगर ये पॉसिबल नहीं है तो आप स्कूल अथॉरिटी के पास जाइए और उनसे डिस्कस कीजिए कि स्कूल बस में एक सीट पे एक ही बच्चा बैठे और वो सीट एक बच्चे को असाइन करना चाहिए ताकि एक बच्चा वही सीट पे बैठे। और जहाँ तक हो सके बस स्कूल में आपको डिस्कस करना चाहिए कि जब बच्चे स्कूल पहुँचते हैं तो उनको एक लाइन में सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते हुए स्कूल में लेना चाहिए और स्कूल छूटने के बाद भी उसी तर-, तरह सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके स्कूल के बाहर बच्चों को लाना चाहिए।
जहाँ तक क्लासरूम का सवाल है तो ये स्कूल अथॉरिटी का स्कूल अथॉरिटी क्लासरूम का मेंटेनेंस, क्लीननेस और डिसइंफेक्शन देखने वाली है। लेकिन एज ए पेरेंट्स आप एक ग्रुप्स बना सकते हैं जो घड़ी घड़ी स्कूल में जाके चेक करें और स्कूल अथॉरिटी प्रॉपरली डिसइंफेक्शन के जो गवर्नमेंट के गाइडलाइंस है उसे फॉलो कर रही है या नहीं कर रही है, आप वो चेक कर सकते हैं। इससे बच स्कूल को भी इस तरह की गाइडलाइंस को फॉलो करने के लिए इंकरेजमेंट मिलता है। तो क्या करना चाहिए, स्कूल क्लासरूम का जहाँ तक सवाल है तो स्कूल डोर ओपन होना चाहिए, जो डेस्क है थ्री टू सिक्स फीट एक दूसरे से दूर होना चाहिए, क्लासरूम में एक डेस्क पे एक बच्चा ही बैठना चाहिए और जहाँ तक हो सके बच्चे स्कूल क्लासरूम के बाहर ना निकले। जब क्लास ख़त्म होती है तो टीचर्स ही एक क्लास से दूसरे क्लास जाना चाहिए और बच्चों का खाना उनके डेस्क पे ही होना चाहिए, कैफेटेरिया या ग्राउंड पे डेफिनेटली नहीं होना चाहिए। और स्कूल अथॉरिटी को आप रीइंफोर्स कीजिए कि स्कूल में स्ट्रिक्ट रूल्स लागू करें जो गवर्नमेंट के गाइडलाइंस है उसके हिसाब से, जैसे compulsory mask to all staff member as well as students, और जो भी बच्चा या जो भी स्टाफ मेंबर बीमार है तो स्कूल में नहीं आने देना चाहिए। और अगर लंग्स निमोनिया है, सीटी स्कैन पे चेंजेस है या एक्सरे पे कुछ चेंजेस है तो ऐसे बच्चे को या स्टाफ मेंबर को 14 डेज तक स्कूल में नहीं आने देना चाहिए। Cleaning and disinfection is very important part of prevention for corona infection. इसके लिए स्कूल को जो भी गाइडलाइंस गवर्नमेंट की है उन्होंने फॉलो करना चाहिए और आप जाके घड़ी घड़ी इंटरमिटेंटली चेक कर सकते हैं। एज ए पेरेंट्स आप ग्रुप बना सकते हैं। पर्टिकुलरली जो एरिया जहाँ पे बच्चे घड़ी घड़ी टच करते हैं, जैसे डोर नॉब्स है, कंप्यूटर के कीबोर्ड है, उसको रेगुलरली क्लीन करना चाहिए। ऐसा स्कूल अथॉरिटी को आप रिक्वेस्ट भी कीजिए और उसको मॉनिटर भी कीजिए। In short, the more we give important to prevention of corona infection, better will be our future. तो हमें कोरोना इन्फेक्शन से बचाने के लिए उसके प्रिवेंशन पे काफ़ी हमें ध्यान देना चाहिए।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ डॉक्टर गुंजन आशीष अग्रवाल। अभी आपने Dr Ashish Agrawal जी को सुना, उन वो बीमारी के बारे में जानकारी दे रहे थे। ऐसी ही बहुत सारे वीडियोस हैं जिनके जिनमें वो हर एक बीमारी के बारे में जानकारी दे, देते हैं। अगर आप इन जब जानकारियों को देखना चाहते हैं तो आप सामने दिए गए किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आइए और जानकारी लीजिए। इसके अलावा डॉक्टर ब्लॉग्स भी लिखते हैं, आप वो ब्लॉग्स भी पढ़ सकते हैं। हमारी दो बुक्स हैं, हसत खेळत बाल विकास और बाल संस्कार, इन्हें आप पढ़िए, आपको बच्चों के बारे में जानकारी मिलेगी। हम लोग काउंसलिंग सेंटर्स चलाते हैं, पेरेंट्स के लिए काउंसलिंग सेंटर्स होते हैं, जिनमें अगर बच्चा पेरेंट्स की नहीं सुन रहा है, बच्चा पढ़ाई नहीं कर रहा है, बच्चे को पुअर ग्रेड्स आ रहे हैं, उसे मोबाइल का या टीवी का एडिक्शन है, उसका लो कॉन्फिडेंस है, तो ऐसे विषय पर हम लोग साथ में बैठते हैं, पेरेंट्स के साथ काउंसलिंग करते हैं, एक प्रॉपर ट्रैक चूज़ करते हैं कि ऐसे बच्चों के साथ हमने कैसे आगे बढ़ना है, बच्चों को कैसे समझाना है। तो आप इनकी मदद ले सकते हैं अगर आप चाहें तो। साथ ही हम लोग स्टूडेंट्स का भी काउंसलिंग सेंटर है।
स्टूडेंट स्पेशली टीनेजर्स के बच्चे, जो बच्चे कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं, उनके ग्रेड्स पुअर आ रहे हैं, पढ़ रहे हैं लेकिन एग्ज़ाम के वक्त सिली मिस्टेक्स हो जाते हैं, फियर ऑफ फेल्योर है बच्चों को, वो कुछ करना चाहते हैं लेकिन उन्हें डर लगता है पता नहीं मैं कर पाऊँगा या नहीं, सेल्फ बिलीफ कम है, एग्ज़ाम की एंग्जाइटी है, difference of opinion with parents, बच, बच्चों के माता पिता के साथ वैचारिक मतभेद हैं, किसी भी बात को लेकर हो सकते हैं, करियर को लेकर, लाइफस्टाइल को लेकर। ऐसे वक्त में बच्चों का काउंसलिंग अगर हम करते हैं, अगर आप मिलते हैं हम लोगों से तो आपको एक प्रॉपर तरीका मिलेगा, बच्चों को एक अच्छा एक प्रॉपर वे मिलेगा जिससे वो इन सब प्रॉब्लम्स में से बाहर आ सकते हैं। इसके अलावा ब्रेन डेवलपमेंट सेंटर्स चलाते हैं। नॉर्मल बच्चा है उसको अगर हम ब्रेन को कुछ एक्टिवेट कर सकते हैं तो ब्रेन उसको जो जानकारी लेट मिलनी है वो जानकारी पहले मिल जाएगी और बच्चा कुछ फास्ट काम करेगा। इसके अलावा बच्चे में कुछ डिलेड माइलस्टोन्स हैं, जैसे डिलेड स्पीच है, हाइपर एक्टिव चाइल्ड है, बच्चा बहुत शर्माता है, रीडिंग में राइटिंग में प्रॉब्लम है, स्लो लर्नर है, ऐसे बच्चों के लिए भी प्रोग्राम्स हैं। आप आइए और हमसे मिलिए। आप हमसे हॉस्पिटल में आके मिल सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन मिलना चाहते हैं तो सामने दिया गया एक नंबर है, उस पर हमें मैसेज कीजिए तो हम लोग बात करेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए। अगर आप हमसे कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाकर लिखिए, आपको हम लोग उसका जवाब देंगे। और thank you, thank you so much.